हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI zero three historiography इतिहास लेखन का lesson by lesson important topic करने वाले हैं और आज का हमारा टॉपिक नंबर टू कारण कार्य संबंध है। दोस्तों, टॉपिक इंपॉर्टेंट है और हिस्टोग्राफी के अंदर में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हो हिस्टोग्राफी तो आप आगे अपने करियर भी हिस्टोग्राफी में बना सकते हो दोस्तों। और टॉपिक ये जो है कारण कार्य संबंध आपके एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, बट रिक्वेस्ट रहेगा अपना नोटबुक लेकर बैठे, वीडियो लेक्चर बेस होने वाली है तो अपना ध्यान से सुने। दोस्तों, कारण कार्य संबंध है क्या? तो कहा जाता है कि कार्य और कारण का परस्पर में संबंध होता है, आपस में संबंध होता है। कारण के अभाव में किसी का घटना का अगर कारण नहीं है कहीं पे तो वहां पे घटना घटित नहीं हो सकती है, ये माना जाता है। किसी घटना के घटित होने में जो परिस्थितियां जिम्मेदार होती हैं उसी को हम कारण कहते हैं। अगर कोई घटना घटी तो उसके पीछे जो जो चीज़ें हैं, जो कारण है, जो जो रीज़न है, उसी को हम कारण मान के चलते हैं, मतलब उस परिस्थितियों को कारण मान के चलते हैं। आज मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ा रहा हूँ। रीज़न क्या है कि आपका एग्जाम आ चुका है, ठीक है, और आपका एग्जाम यहाँ पे परिस्थिति बनती है जिसके कारण से मैं यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, समझ में आता है। आगे एक इतिहासकार आते हैं, इतिहासकार कहते हैं कि ई एच कार नाम है उनका, इतिहासकार। आपको इतिहासकार, जितने भी इतिहासकार के नाम बताया जाएगा ना, आप उसको नोट डाउन करके रखिएगा क्योंकि इन्हीं के बेसिस पे आपको नंबर मिलेगा। E H Carr, E H E H Carr कहते हैं कि अतीत की घटनाओं को क्रमबद्ध देना, क्रमबद्ध मतलब क्या, सीरियल वाइज तरीके से रखना, तथा कारण और परिणाम का पारस्परिक संबंध बताना। ठीक है, कारण क्या था, परिणाम क्या निकला, उन दोनों के बीच में रिलेशन क्या है वो दिखाना और उसको सही तरीके से प्रेजेंट करना इतिहास कहलाता है। हिस्ट्री क्या है वो उन्होंने बता दिया कि भैया जो भी घटना घट रही है उनको एक बार सीरियल वाइज तरीके से लगा लो, उसके रीजन क्या थे, उसके परिणाम क्या निकले, उन दोनों के बीच में संबंध क्या है वो दिखा दो, और वो जब हम दिखा रहे हैं ना वही इतिहास कहलाता है, हिस्ट्री कहलाता है। ई एच कार का ये मानना था। और कहते हैं इतिहास का अध्ययन क्या है, कारणों का अध्ययन है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो आप क्या पढ़ रहे हो, कारण का अध्ययन कर रहे हो, ये ई एच कार का मानना था। यहाँ पे एक और थिंकिंग है, कहते हैं कि कार्य और कारण, ठीक है, कार्य और कारण या फिर कारण और कार्य एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ठीक है, एक ही जैसे हैं दोनों, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, चित और पट जैसे होते हैं ना, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, क्योंकि कारण के बिना कार्य नहीं घटित हो सकता है। अगर कोई काम किया जा रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई तो कारण होगा ना। अगर मैं वीडियो बना रहा हूं तो इसके पीछे कोई ना कोई तो कारण है, आपका एग्जाम है इस कारण से बना रहा हूं, ठीक है, तो इस तरीके से चीजें बोली जाती हैं, समझ में आता है। यहाँ पे एक और इतिहासकार आते हैं जिनका नाम है कॉलिंगवुड। ठीक है, आपको नाम याद रखना है क्योंकि जैसे ही आप नाम लिखोगे एग्जाम के अंदर में, ठीक है, तो उसके हिसाब से नंबर समझो आपके बढ़ जाते हैं। वो टीचर को भी लगता है, जो प्रोफेसर चेक कर रहे होते हैं तो उनको लगता है कि हाँ लड़का पढ़कर आया, अच्छे से पढ़कर आया, तो आपको नाम याद रखना है, E H Carr, Collingwood. Collingwood क्या कहते हैं कि कारण वह प्रमुख तत्व है, जो कारण है क्या है, प्रमुख तत्व है जो मानव को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, प्रोत्साहित करता है और बाध्य करता है। ठीक है, अब कारण देखो, यहाँ पे आपका Exam है, ठीक है, तो Exam को हम कारण मान के चलते हैं और मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वो जो कारण है ना Exam, वो मुझे मोटिवेट कर रहा है, ठीक है, कि मैं वीडियो बनाऊं, ठीक है, प्रेरित कर रहा है, बाध्य कर रहा है, मुझे बांध रहा है कि हाँ बनाना पड़ेगा भाई, मेरे लिए have to का वहाँ पे सिचुएशन डाल रहा है कि आपको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कॉलिंगवुड का कहना था कि कारण वह प्रमुख तत्व है जो मनुष्य को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, बाध्य करता है, प्रोत्साहित करता है। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आपका कारण Exam और मैं वीडियो बनाऊं उसके लिए मुझे बाधित किया जा रहा है, प्रेरित किया जा रहा है, प्रोत्साहित किया जा रहा है, यहाँ पे कॉलिंगवुड का मानना था। ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पे कुछ अठारहवीं शताब्दी के भी दार्शनिक आते हैं। अठारहवीं शताब्दी के दार्शनिक, दार्शनिक क्या होते हैं, जो दूर की सोच के चलते हैं, ठीक है, आगे का बताते हैं, ठीक है, दार्शनिक कह लो, इतिहासकार कह लो। तो अठारहवीं शताब्दी के दार्शनिकों का क्या कहना था, घटना से पहले घटित किसी घटना को दार्शनिक कारण मानते हैं। ठीक है, अगर मान लो कोई घटना घटित हुई और उससे पहले कोई चीज घटित हो रखी थी तो पहले वाली घटना को हम कारण मान के चलते हैं। अठारहवीं शताब्दी के दार्शनिकों ने ये बोला। सब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दो एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। पहला एग्जाम्पल हम लेके चलते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का। ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या होता है कि भाई मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र में पूरा दुनिया बटा होता है। ठीक है, एक ऑस्ट्रिया करके देश होता है, वहां के राजकुमार, ठीक है, राजकुमार फर्डिनेंड, राजकुमार फर्डिनेंड क्या करते हैं, यात्रा पे जाते हैं भाई, टूर पे जाते हैं। और टूर पे क्या करते हैं, अपने पड़ोसी राज्य में जाते हैं घूमने के लिए। वहां पे उनकी मौत हो जाती है, उनके ऊपर हमला कर दिया जाता है, गोली मार दी जाती है, बम से उड़ा दिया जाता है, वो मर जाते हैं। और वो एक तत्कालिक कारण बना, इमरजेंसी कारण बना, जिसके कारण से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होता है। क्योंकि जैसे ही उनकी मौत होती है तो जो ऑस्ट्रिया देश था वो क्या करता है, युद्ध की घोषणा कर देता है। और वो युद्ध की घोषणा के अंदर में इतनी सारी संधि हुई होती है कि एक पे हमला बाकी सब पे हमला माने जाने लगता है। तो उसके कारण से वो युद्ध स्टार्ट हो जाता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होता है। समझ में आता है। एक दूसरा एग्जाम्पल भी ले लेते हैं अगर ये समझ में नहीं आया तो। दूसरा एग्जाम्पल हम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का लेते हैं। जैसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का हुआ, विद्रोह हुआ भारत की पहली स्वतंत्रता क्रांति के तौर पर हम जानते हैं। ठीक है, तो विद्रोह होने का रीजन क्या था? अंग्रेज हमें गुलाम बना रखे थे, ये रीजन नहीं था, कहीं भी ये रीजन नहीं था। लोग तैयारी कर रहे थे कि हमें विद्रोह करना है, विद्रोह करना है, पर अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह इस तरीके से होगा किसी को नहीं पता था। इसका मेन रीजन ये बना कि हिंदू और मुस्लिमों की भावना आहत हुई। भावना किस प्रकार की? तो धार्मिक भावना आहत हुई। जैसे हिंदू लोग गाय की पूजा करते हैं तो सुअर की जो सुअर को मुस्लिम लोग टच नहीं करते, इस्लाम धर्म में उसको नहीं माना जाता है सुअर को। तो एक अफवाह ये फैली गई, फैला दी गई कि जो ब्रिटिश द्वारा एक राइफल दिया गया था भारतीय सैनिकों को चलाने के लिए, उसके अंदर में जो कारतूस गोली लगाई जाती थी उसके अंदर में गाय और सुअर की चर्बी मिलाई हुई है, और उस गोली को क्या होता था, मुंह से पहले छील कर फिर बंदूक में डाला जाता था, ठीक है। जिसके बाद क्या हुआ कि जो भारतीय लोग हैं, जो हिंदू लोग हैं, अगर वो उस गोली को खा रहे हैं तो गाय की चर्बी है, ठीक है, जिसके कारण से उनका धर्म भ्रष्ट हो रहा है, और मुस्लिम कर रहे हैं तो उनका भी धर्म भ्रष्ट हो रहा है, ठीक है, जिसके कारण से धार्मिक भावना आहत हुई और वहाँ से आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब ये अफवाह था या रियलिटी था, ये बाद में की बात है, अलग डिस्कशन का टॉपिक है, ठीक है। वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। तो समझ में आता है अठारह सौ अठारहवीं शताब्दी के दार्शनिकों ने क्या बोला कि अगर कोई घटना घटित हो रही है तो उससे पहले कोई घटना घटित हुई होगी जिसे हम कारण मानकर चलते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, पर उससे पहले ये जो कारतूस वाला सीन हो चुका था, यही कारण बना अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, पर उससे पहले जो राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या हो गई थी, ये कारण बना फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होने का, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक और राइटर आते हैं, ठीक है, जॉन एस मिल, ठीक है, जॉन स्टुअर्ट मिल भी कह लो या जॉन एस मिल भी कह लो, ठीक है, जॉन एस मिल। यहाँ पे ये आते हैं, ये इनका क्या मानना था, इनका कहना था कि कारण को किसी विशेष परिस्थिति या फिर परिस्थितियों के समूह के तौर पर देखते हैं, ठीक है। अगर कोई कारण है तो उसके एक ना मतलब अलग कंडीशन, विशेष कंडीशन के तौर पे देखते हैं, या फिर अलग अलग कंडीशनों के समूह, बहुत सारे कंडीशंस के तौर पे देखते हैं, ठीक है, जो घटना के समय मौजूद थी। भाई कौन सा कंडीशन था जिसके कारण से आप ये किए, वही कंडीशन कारण कहलाता है। सपोज करो कंडीशन क्या है, रात में मैं सो गया, तो क्यों सोया, कंडीशन क्या था भाई, मेरा तबीयत खराब था, तो ये कंडीशन बना, ठीक है। पेड़ से सेब गिर गया, तो कंडीशन क्या था भैया, वो मान लो सेब पक गया होगा, ऊपर से जो उसकी तना होती है वो पक गई होगी, उसके कारण से गिर गया। ग्रेविटी ने ज़्यादा रोल प्ले किया होगा, या फिर किसी जानवर ने, चिड़िया ने, किसी कीड़े ने उसको खा लिया होगा, उसके कारण से वो गिर गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो परिस्थितियां होती हैं उसी को कारण मानकर चलते हैं, ठीक है, घटना के समय मौजूद होती हैं उसी को कारण मान के चलते हैं। ये जॉन स्टुअर्ट मिल का मानना था, जॉन एस मिल का, ठीक है, समझ में आता है। एक और इतिहा, इतिहासकार आते हैं जिनका नाम है रेनियर, ठीक है, रेनियर। रेनियर का क्या मानना था, रेनियर कहते हैं कि इतिहास में कोई घटना एक नहीं बल्कि अनेक कारणों और परिणामों का परिणाम है, ठीक है। जो भी घटना घट रही है ना, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही, जैसे मैं अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का बता रहा हूँ ना, तो इमरजेंसी कारण तो यही है, पर यही एक कारण नहीं था जिसके कारण से ये घटना घटित हुई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या ही एक कारण नहीं थी जिसके कारण से हुई, और भी बहुत सारे रीजंस थे, पर मेन कारण के तौर पे हमने इसको देखा, ठीक है। तो यहाँ पे रेनियर का क्या मानना था कि इतिहास में अगर कोई घटना घट रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि बल्कि एक ही कारण नहीं है, अनेक कारण हो सकते हैं, अनेक कारण के अनेक परिणाम हो सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे कहते हैं, आगे कुछ टॉपिक्स दी गई हैं जिसके अंदर में कहा जाता है कि कारण एक अनिवार्य और पर्याप्त परिस्थिति है, ठीक है, जिसका संबंध परिणामों से होता है। कारण क्या है, एक ऐसा मतलब कंडीशन है जिसका संबंध परिणाम से होता है। अगर कारण है तो उसका कुछ ना कुछ परिणाम निकलेगा। परिणाम क्या हुआ, युद्ध हुआ, ठीक है, मतलब राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या एक कारण मानकर चलते हैं तो उसका परिणाम क्या निकला, युद्ध निकला, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर निकला, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे कहा जाता है किसी घटना के घटित होने में अनेक उत्तरदायी होते हैं, अनेक उत्तरदायी कारण होते हैं, परंतु अनेक कारकों के बीच में एक तत्कालिक कारण होता है जिसको मैंने यहाँ पे बताया, ठीक है। मतलब अगर कोई घटना घट रही है ना तो उसके पीछे अनेक कारण है, पर उन सभी कारणों में एक कारण होता है जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जो मैंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बताया मैंने, ठीक है। आपको समझ में आता है। आगे मैं बताऊं दोस्तों तो यहाँ पे आगे कहा जाता है कि अरस्तु आते हैं, अरस्तु जैसे विचारक आते हैं, ठीक है, जिन्हें फादर ऑफ द पॉलिटिक्स के नाम से भी जाना जाता है। तो अरस्तु क्या कहते हैं कि कारकों के अभाव में किसी घटना का होना कार्य कारण असंभव है। मतलब अगर कोई कारण नहीं है ना तो वहां पे कोई घटना घटित नहीं हो सकता। ऐसा अरस्तु ने करना कहा था कि अगर कारण का अभाव है, कारण है ही नहीं, तो किसी के घटना का घटना असंभव है, ये मानकर चलते थे अरस्तु, ठीक है। यहाँ पे हेरोडोटस जो फादर ऑफ द हिस्ट्री के नाम से भी जाने जाते हैं, हेरोडोटस, ठीक है। हेरोडोटस क्या कहते हैं, ठीक है, हेरोडोटस कहते हैं कि वो मतलब एक्सेप्ट करते हैं कि कारण कार्य संबंध क्या है, वो सहमति देते हैं कि हाँ ये चीज़ें हैं ऐसी, अगर ये नहीं रहेगा तो ऐसा होगा, वो इसको एक्सेप्ट करते हैं, उससे सहमति मानते हैं, उसे मान के चलते हैं, ठीक है। माउंटेंसिव करके एक और विचारक आते हैं, इतिहासकार आते हैं, ठीक है, नाम क्या उनका, मांटे मांटेकस्यू, ठीक है। वो ये क्या कहते हैं कि प्रत्येक शासन के उत्थान और पतन के लिए कुछ नैतिक, भौतिक और सामान्य कारण उत्तरदायी होते हैं। अगर मान लो कोई हम राजा के वंश के बारे में बात कर रहे हैं, वंशावली के बारे में बात कर रहे हैं, किसी आ, किसी मतलब राजघराने की बात कर रहे हैं, ठीक है, जैसे मौर्य वंश हुआ, कोई और वंश हुआ, तो उसके उत्थान उत्पन्न होने का, ठीक है, वहाँ से स्टार्ट होने का और उसके पतन होने के पीछे क्या हो सकता है, नैतिक या फिर भौतिक या फिर सामान्य कार्य कारण उत्तरदायी होते हैं। अगर कोई खत्म हो रहा है तो उसके पीछे नैतिक, भौतिक या फिर सामान्य कारण उत्तरदायी होते हैं, या फिर स्टार्ट हो रहा है तो नैतिक, भौतिक या फिर सामान्य कार्य उत्तरदायी होते हैं। ये मांटेंसियो का मानना था, ठीक है। यहाँ पे एक और इति, इतिहासकार आते हैं जिनका नाम है जी बैरक, ठीक है, जी बैरक, ठीक है, जी बैरक। जी बैरक का क्या मानना था, वो कहते हैं कि इतिहासकार को कारणों की चिंता नहीं करनी चाहिए। जी बैरक का यहाँ पे साफ उन्होंने बोला कि भाई इतिहासकार को क्या करना चाहिए, कारणों की चिंता नहीं करनी चाहिए, कारण क्या है क्या नहीं है, उसे मात्र परिणामों पर ध्यान देना चाहिए, ये मानकर चलते हैं जी बैरक, ठीक है। तो इसकी इसकी बात को कई जगह पे काटा भी जाता है कि जी बैरक ने जो बोला कि परिणामों पे हमें ध्यान देना चाहिए, तो लोगों ने बोला परिणामों पे ध्यान दोगे तो कारण जब तक आपको स्टडी नहीं करोगे तो परिणामों को आपका स्टडी करना बेकार रहेगा। यहाँ पे जी बैरक की बात को काटा गया, ठीक है। यहाँ पे कुछ और चीज़ें बताऊँ मैं, पर थोड़ा सा रफ करते हैं। तो यहाँ पे एक और जैसे नॉर्मली कहा जाता है कारण एक परिस्थिति है। कारण क्या है, एक परिस्थिति, एक कंडीशन है जो किसी निश्चित घटना के होने के लिए अनिवार्य है। अगर मतलब एक कंडीशन होगा ही नहीं, ठीक है, तो आप आगे कोई घटना घटित नहीं हो सकती। कंडीशन आपका Exam है तभी हम पढ़ रहे हैं ना, ठीक है। नॉर्मली क्या है कि अगर आप शुरू से पढ़ रहे होते तो अभी इस तरह वीडियो देखकर नहीं पढ़ना पड़ता। तो आपका Exam है, लास्ट टाइम पे आप पढ़ने के लिए बैठे हो, टाइम नहीं मिल रहा है, तो उसके कारण से वीडियो ले रहे हैं, हेल्प अलग अलग जगह से हम हेल्प ले रहे हैं, ठीक है। तो कंडीशन मतलब कारण एक तरह से कंडीशन है जो किसी न किसी घटना के होने में जिम्मेदार होती है, ये मानकर चला जाता है। कहा जाता है कार्य कारण संबंध में इतिहासकारों की व्याख्या मूल्य परक होती है। जो इतिहासकार की जो व्याख्या होती है ना वो मूल्य परक मानी जाती है कारण कार्य संबंध के अंदर में। कहा जाता है इतिहासों की व्याख्या का मूल्य मूल्य के आधार पर किया जाता है। जो इतिहास की व्याख्या की जाती है ना, हिस्ट्री को जो डिफाइन किया जाता है वो मूल्यों के आधार पर किया जाता है। मूल्य मतलब यहाँ पे मनी से नहीं है, वहाँ पे कारण से कहा जा रहा है, कारण से यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है। कारणों की खोज के पीछे मूल्यों की खोज जरूरी होती है। अगर हम किसी कारण को खोज कर रहे हैं तो क्या इंपॉर्टेंस है उसकी, वो हमें जानना सबसे ज़्यादा जरूरी होता है, ये यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे वॉल्स करके एक और विचारक आते हैं, इतिहासकार आते हैं, ठीक है, वॉल्स। तो यहाँ पे वॉल्स क्या कहते हैं कि इतिहास की व्याख्या साक्ष्य प्रधान होनी चाहिए, ना कि मूल्य प्रधान। साक्ष्य प्रधान मतलब क्या, प्रूफ की बात करते हैं कि भैया हमारे पास कोई अच्छा मेन प्रूफ होना चाहिए, उसके ऊपर बेसिस पे आप इतिहास बनाओ, ना कि मूल्यों को देखकर कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है और ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे वॉल्स का ये कहना था, ठीक है, समझ में आता है। ये आपका पूरा टॉपिक था। इसके बाद में एक और थोड़ा सा डिस्कशन है। जैसे मान लो दो व्यक्ति हैं, ठीक है, दो व्यक्ति हैं, एक नॉर्मल व्यक्ति है, ठीक है, और एक क्या है, हिस्टोग्राफी है, इतिहासकार है जिसने हिस्टोग्राफी पढ़ रखा है, ठीक है, आप मान लो हिस्टोग्राफी है। तो एक घटनास्थल पर जाओगे दोनों का विश्लेषण करने के लिए कि घटनास्थल पर किस तरह से घटना घटी है, तो वो नॉर्मल व्यक्ति जो है क्या, वो सरल और सहज तरीके से बताएगा कि ये घटना घटित हुई। पर जो हिस्टोग्राफी पढ़ रखा है जिसने, जो इतिहासकार है, जो उस, अगर उस घटनास्थल का विश्लेषण करेगा तो वो सभी परिस्थितियों की जांच करेगा। सभी परिस्थिति कौन सी, राजनीतिक परिस्थिति, सामाजिक परिस्थिति, आर्थिक परिवेश, सभी की जांच पड़ताल करके, सभी का खोज करके उसके बाद वो कंक्लूजन पे निकलेगा, उसके बाद वो विश्लेषण बताएगा। पर एक नॉर्मल व्यक्ति क्या करता है कि सरल और सहज तरीके से जो उसको दिख रहा है, जो समझ में आ रहा है, वो उसने बता दिया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक और लेके चलते हैं। एक घटना घटित हुई, किसी का मर्डर हो गया, जो भी हुआ, ठीक है, पुलिस को बुलाया गया, पुलिस आता है तो उससे पहले जो लोग थे उन्होंने देखा तो अच्छा चोरी हो गई क्या आपके घर में, ठीक है कोई नहीं, दिक्कत नहीं है, ऐसा करके उसने बोल के चला गया। पर अगर पुलिस आएगा तो पुलिस आने के बाद सबसे पहले वो पूछेगा कि भैया कितना धन था, क्या था, ठीक है, वो ये भी जांच करेगा कहीं ये ब्लैक मनी तो नहीं है, ठीक है, वो ब्लैक मनी के पर्पज से भी जांच करेगा, ठीक है, वो ये भी जांच करेगा तुम्हें मिला कहाँ से, चोरी वोरी करके तुम ही तो नहीं लाए थे पहले। फिर उसके बाद जांच करेगा कोई तुम्हारी दुश्मनी तो नहीं थी किसी से, फिर नौकर वोकर ने तो नहीं लिया ना, कोई और रीजन तो नहीं था ना, तो मतलब वो हर एंगल से देखेगा, ठीक है, हर एंगल से देखने के बाद वो पुलिस वाला क्या करेगा, कंक्लूजन पे जाएगा। पर एक नॉर्मल इंसान ने देखा, समझा, उसके बाद से बता दिया कि भैया ये था, ठीक है, सरल और सहज तरीके से। पर एक इतिहासकार या फिर एक जो उसका प्रोफेशन है वो अलग तरीके से बताएगा, उसको डिफाइन करेगा, सही से विश्लेषण करेगा, वो यहाँ पे बताया जाता है। और यही हिस्टोग्राफी के अंदर में आपको पढ़ना है। कारण कार्य संबंध आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। अगर कोई घटना घट रही है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा, और कारण है तभी वो घटना घट रही है, ये आपको समझ के चलना है। और जितने भी मैंने यहाँ पे इतिहासकारों के नाम बताए हैं वो आपको थोड़ा सा याद रखना है, उसी के बेसिस पे आपको डिफाइन करोगे, नंबर अच्छे मिलेंगे, ठीक है, और अच्छे से कर पाओगे। और फ्रेंड्स इसी तरह की और भी वीडियो चाहिए तो आप सभी से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, जिससे और भी समय समय पर मैं और इस तरह की वीडियोस बना सकूँ। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.